उधारण 25 समीकरण 3x की घात 2 धन 2x धन 7 बराबर 0 के मूलों का योगफल एवां गुड़न फल ग्याद कीजिए हल समीकरण 3x की घात 2 धन 2x धन 7 बराबर 0 की तुलना A x की घात 2 धन B x धन C बराबर 0 से करने पर हमने देखा कि A कमान हमने निकाला ग्याद किया A कमान ग्याद किया तीन B का मान दो और उसी तरह से C कमान साथ है अब चूंकि मूलों का मूलों का योगफल मूलों का योगफल हम जानते है रिड B बटा A होता है इसी लिए मूलों का योगफल बराबर रिड B बटा A में रिड B का मान हमारे पास दो है बटा A का मान है तीन तो इस तरह से हमने ग्याद किया कि मूलों का योगफल बराबर रिड दो बटा तीन है दिये गए समी करन का अब हम जानते है कि चुकी मूलों का मूलों का गुड़नफल होता है C बटा A इसलिए मूलों का मूलों का गुड़नफल बराबर C का मान है साथ बटा A का मान हमने तीन निकाला है तो मूलों का गुड़नफल बराबर हमने साथ बटा तीन ग्याद किया दिये गए समी करन का तो इस तरह से हमने देखा कि दिये गए समी करन 3X की गाद 2 धन 7X धन 7 बराबर 0 का मूलों का योगफल रिड दो बटा तीन एवं मूलों का गुणन फल बराबर साथ बटा तीन हमने ग्यात किया यही सुधारण का हल होंगा सोचें एवं चर्चा करें मूल ग्यात होने पर क्या वर्ग समिकरण बनाया जा सकता है? बहुपत अध्याई की अवधानाओं एवं मूलव गुणांकों के संबंधों के आधार पर वर्ग समिकरण के बनाया जा सकने की संभावनाओं की चर्चा अपने साथियों से करें